दोस्तों, लिव इन रिलेशनशिप को लेकर जो बड़ी गलतफहमी है लोगों के बीच में, आज इस वीडियो के माध्यम से मैं उसे दूर करने वाला हूँ। पति पत्नी के बीच में जब एक पारिवारिक मतभेद हो जाते हैं, एक दूसरे के साथ वो रहना पसंद नहीं करते या फिर एक दूसरे के बीच में जब बननी बंद हो जाती है, तो कहीं ना कहीं ये आज के समय में देखने को मिला है कि पति हो या पत्नी, वो किसी और से संबंधों में आ जाते हैं। किसी भी कॉन्टैक्ट के जरिए, कहीं किसी से मुलाकात हुई, इस जरिए से किसी अन्य व्यक्ति के, भले ही वो शादीशुदा है या कुंवारा है, किसी अन्य व्यक्ति के कॉन्टैक्ट में आ जाते हैं और उसके बाद अवैध संबंधों का एक रिश्ता शुरू हो जाता है। अब इस जगह पर एक गलतफहमी ये होती है कि वो अपने पति या पत्नी को छोड़कर किसी अन्य व्यक्ति के साथ लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे हैं। अब लिव इन रिलेशनशिप आजकल एक ट्रेंड समझ लें, मार्केट में इतना ज्यादा ये शब्द आ चुका है live in relationship, live in relationship के अगर कोई भी बात हो, कोई भी व्यक्ति किसी दूसरी महिला या पुरुष के साथ अवैध संबंधों में रह रहा है तो वो उसे लिव इन रिलेशनशिप का नाम देने लगता है। लेकिन उसको इस बात की जानकारी ही नहीं होती कि लिव इन रिलेशनशिप के दायरे क्या हैं और कहीं ऐसा तो नहीं है कि लिव इन रिलेशनशिप के बहकावे में आकर वो किसी अपराध को अंजाम दे रहा हो और किसी अपराध के दायरे में आता जा रहा हो। तो आज इसी बात को समझने वाले हैं। देखिए, इसका एक और पहलू ये भी है कि पति पत्नी के बीच में जब झगड़े हुए, पति किसी अन्य महिला के साथ लिव इन रिलेशनशिप के नाम पर रहने लग जाता है, उसके साथ अवैध संबंध बना लेता है और उसके बाद इस बात की धौस जमाता है कि मैं तो लिव इन रिलेशनशिप में रह रहा हूँ और लिव इन रिलेशनशिप पूरी तरीके से वैलिड है, कानून ने उसे लीगल कर रखा है। अब यही ये बात समझने की है कि लिव इन रिलेशनशिप ऐसी सिचुएशन में वैलिड होता है या नहीं। देखिए, अगर आप शादीशुदा हैं और शादीशुदा होने के बावजूद भी आप किसी अन्य महिला के साथ या किसी अन्य पुरुष के साथ संबंधों में रहते हैं तो वो किसी भी तरीके से लिव इन रिलेशनशिप के दायरे में आता ही नहीं है। अवैध संबंधों की जो परिभाषा है वो यही कहती है कि अगर आप पहले से शादीशुदा हैं, उसके बाद आप अगर किसी व्यक्ति से अवैध संबंध बनाते हैं, शारीरिक संबंध बनाते हैं, तो उसे कानून से संरक्षण नहीं मिलेगा, उसे अवैध संबंधों के दायरे में रखा जाएगा, ना कि लिव इन रिलेशनशिप के दायरे में। इसलिए जिन लोगों को इस बात की गलतफहमी होती है, चाहे वो पत्नी हो चाहे वो पति हो, कि अगर शादी हो रखी है, पति पत्नी के बीच में आपस में नहीं बन रही, तो किसी अन्य पुरुष या महिला के साथ अवैध संबंधों में रहना शुरू कर दो और उसे लिव इन रिलेशनशिप का नाम दे दो, तो ऐसे में उसे लिव इन रिलेशनशिप का नाम नहीं दिया जाएगा। वो सीधे तौर पर एक अपराध होगा जिसके लिए चार सौ चौरानवे और चार सौ पचानवे इन दोनों धाराओं में मुकदमा भी बन सकता है और ना ही कोई कोर्ट इस चीज को सपोर्ट करती है।
हाईकोर्ट ने भी ऐसे मामलों में कई बार ये कहा है कि अवैध संबंधों को लिव इन रिलेशनशिप का नाम देके उन्हें संरक्षण देना ये भी अपने आप में एक तरीके का अपराध है। इस तरीके के रिलेशनशिप को किसी भी तरीके की कोर्ट, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हो, चाहे वो हाई कोर्ट हो, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो, अगर आप शादीशुदा हैं, आपका तलाक नहीं हुआ है, उसके बाद भी आप किसी अन्य महिला या पुरुष के साथ रिलेशनशिप में रहते हैं तो वो लिव इन रिलेशनशिप नहीं होगा, वो होगा अवैध संबंध, adultery. बात को आप अच्छे से समझ लें कि अगर आप शादीशुदा हैं और उसके बाद भी आप किसी अन्य महिला या पुरुष के साथ अवैध संबंधों में रह रहे हैं तो वो लिव इन रिलेशनशिप के दायरे में नहीं आएगा। कोई भी कोर्ट इस बात को ना सपोर्ट करेगी, ना ही आपको इस बात को लेके प्रोटेक्शन देगी कि आप किसी अन्य महिला या पुरुष के साथ लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे हैं, क्योंकि वो एक इलीगल रिलेशनशिप है, उसे अवैध रिश्तों के दायरे में ही रखा जाएगा। लिव इन रिलेशनशिप में अगर आप रहना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे पहली रिक्वायरमेंट ये होती है कि जो व्यक्ति लिव इन रिलेशनशिप में रह रहा है या रहना चाहता है वो या तो कुंवारा हो, या फिर वो तलाकशुदा हो, या फिर उसके हस्बैंड या वाइफ, जो भी लिव इन रिलेशनशिप में रहना चाहता है उसके हस्बैंड या वाइफ उस समय तक डिसीज हो चुके हों, एक्सपायर कर चुके हों। अगर इसके अलावा किसी भी व्यक्ति का जो लिव इन रिलेशनशिप में रहना चाहता है उस समय पर पति या पत्नी जीवित है और उसके बाद अगर वो किसी अन्य से संबंध बना लेता है तो वो लिव इन रिलेशनशिप नहीं है, वो अवैध संबंधों के दायरे में आएगा। उम्मीद करता हूं आपको इस वीडियो के माध्यम से जानकारी मिल गई होगी कि क्या होता है लिव इन रिलेशनशिप और कैसे कंफ्यूज हो जाते हैं लिव इन रिलेशनशिप में और अंजाम दे देते हैं अवैध संबंधों को। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर एंड कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप व्यूअर्स तक पहुंचती रहे। आपका कोई सवाल, आपकी कोई क्वेरी आप हमें कमेंट सेक्शन में लिखें, आपकी बातों का जवाब देने की कोशिश करेंगे। इसी के साथ विदा लेता हूं, फिर मिलूंगा आपको एक अन्य वीडियो में। तो दोस्तों मस्त रहें, स्वस्थ रहें, स्टे सेफ, स्टे अलर्ट। आपका दिन शुभ हो।